समस्ति दोस्तों, लगबग सभी किसन बाईयों को यम 45 ये फुंगिसाइड पता होगा इस वीडियो में देखेंगे, यम 45 इस फुंगिसाइड को king of फुंगिसाइड क्यों कहा जाता है इस फुंगिसाइड का mode of action क्या है यह फुंगिसाइड किन-किन रोगों को कंट्रोल करने में सक्षब है इसका वापर हम कौन सी फसल पे कब कर सकते हैं इसका इस्तेमाल करने का प्रामान और एक एकड का इस फुंगिसाइड का यूज करने में कितना खर्चा आता है सभी डीटेल और महतो पूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले वीडियो जरूर पूरा देखिएगा और यदि चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही खिती के रिलेटेड टेकनिकल जानकारी देखने के लिए चैनल को जरू सस्क्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और यह वीडियो अपने ज्यादच ज्यादा किसन भाईयों के साथ शेर जरू कीजिएगा यम 45 इस फूंगी साइड में टेकनिकल है माइंको जाए 45% WP यानि की वेटेबल पावडर इसके आलावा इस फंगी साइड में ज्यिंक और मैगनिज के भी तत्व होते हैं मैगनिज लगबग 16% के आसपास होता है ज्यिंक 2% के आसपास होता है इस फंगी साइड का स्प्रे करने से ज्यिंक और मैगनिज की कमी भी पावदे की पूरी हो जाती है लगबग सभी फसलों पे यम 45 फुंगी साइड का इस्तेमाल किया जाता है यह एक क्वांटेक फुंगी साइड है और प्रिविंटिव स्टेज में इसके काफी अच्छी परिनाम आपको देखने को मिलते है आपको पता ही होगा लगबग बहुत सारे जो भी सिस्टेमाटिक फंगी साइड होते हैं अन्तर प्रवाई फुंगी साइड हुते हैं उनके साथ यम 45 ये फुंगी साइड लिया जाता है और उसके अल्रेडी कॉंगी साइड भी मार्केड में बहुत मिलते हैं जैसे कि redmil gold, garlic, sap और जेट, ऐसे बहुत सारे company के combination है जिनमे य पहले пой तयस्सव फंगिसाइड का systematic fungicide के साथ combination किया है इस फंगिसाइड को drenching के लिए और seed treatment के लिए भी use कर सकते हैं बहुत सारे किसान भाई य पहली पहले साइड को सी ट्रिटमेंट के लिए और डिंचिंग के लिए भी यूज करते हैं काफी अच्छे रिजल्ट प्रिवेंटिव स्टेज में आते हैं फंगी साइड मिलता है लगबग एक एकर स्प्रे के लिए इस फंगी साइड को स्प्रे करने के लिए आपको लगबग 200 रुपए का खर्चा आता है लगबग 500 ग्रैम की फंगिसाइड की किम्मत मार्केट में 200 से 220 या 230 तक मिलती है अलग-अलग कमपनी के अलग-अलग rate हो सकते हैं और rate लगबग बदलते रहते हैं आखिरी में इसका mode of action short में देख लेते हैं दोस्तो यम-45 यह फंगिसाइड डिथियो कार्बमेट ग्रुप का फंगिसाइड है जो कवक के विकास यानि की फंगस के विकास और रोगों के प्रसार की जाच करता है और जो भी फंगस की एंजाइन की गतिवद्या होती है उसको कम कर देता है अंत में फंगस जो होते हैं वो मर जाते हैं धती दोस्तों यम पाइतालिस इस फंगिसाइड की बहुत इंपॉर्टन जानकरी वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कीजे शेर कीजे चलो मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में तब तक की लिए शुक्रिया